नमस्कार। आपकी फ़र्स्ट यूनिट के लास्ट ऑथर हैं Nayantara Sahgal. तो अभी क्योंकि यूनिवर्सिटी का नोटिफिकेशन नहीं आया है, क्वेश्चंस डिस्क्रिप्टिव होंगे या ऑब्जेक्टिव होंगे अभी क्लियर नहीं है, तो आप ये ऑथर्स के बारे में पढ़ लीजिए और जैसे ही नोटिफिकेशन आता है तो मैं आपको क्लैरिफाई कर दूँगी। देखते हैं, Nayantara Sahgal is the second daughter of Vijay Lakshmi Pandit. Nayantara Sahgal दूसरी बेटी हैं विजय लक्ष्मी पंडित की, the sister of Pandit Jawaharlal Nehru, जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी। विजय लक्ष्मी पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी और उनकी बेटी हैं Nayantara Sahgal, यानी कि इंदिरा गांधी की कज़िन हुई है। हर फादर रंजीत सीताराम पंडित, यानी Nayantara Sahgal के जो पिताजी थे Ranjit Sitaram Pandit was a barrister, वो एक बैरिस्टर थे। He was a classical scholar, और वो एक विद्वान भी थे, क्लासिकल यानी क्लासिक्स के साहित्य के विद्वान थे। ही ट्रांसलेटेड, उन्होंने अनुवाद किया राजतरंगिणी। राजतरंगिणी एक संस्कृत का ग्रंथ है जिसको कि कल्हण ने लिखा है, बहुत फेमस है। जीके के पर्पज़ से भी आपको याद रखना चाहिए कि राजतरंगिणी को कल्हण ने लिखा है। तो ये जो ग्रंथ है इसको from Sanskrit into English, Sanskrit से इंग्लिश में अनुवाद किया इसका किसने? रंजीत सीताराम पंडित ने, जो कि Nayantara Sahgal के पिताजी थे। Nayantara passed her schooling, Nayantara ने अपनी स्कूली शिक्षा ग्रहण की फ्रॉम वुडस्टॉक स्कूल लंदूर। अब वुडस्टॉक स्कूल है लंदूर में, ये जो जगह है मसूरी के पास है। इन 1943, 1943 में <clears throat> एंड हर ग्रेजुएशन, और अपना स्नातक किया from Wellesley College United States in 1947 में। तो वेलेजली कॉलेज अमेरिका से इन्होंने अपना स्नातक किया उन्नीस सौ सैंतालीस में। She was married to Gautam Sahgal, उनकी शादी हुई गौतम सहगल से, and later E N Mangat Rai, और उनकी मृत्यु के बाद बाद में इनकी शादी हुई ई एन मंगत राय से। अब पंजाबी क्रिश्चियन, एक पंजाबी क्रिश्चियन थे ये E N Mangat Rai, who was an Indian civil service officer, जो कि इंडियन सिविल सेवा में थे। She received Sahitya Akademi award in 1986, 1986 में इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला।
For her historical and political fiction, उनके ऐतिहासिक और राजनीतिक उपन्यास के लिए, जिसका टाइटल था रिच लाइक अस। तो ये आपको याद रखना है कि रिच लाइक अस इस उपन्यास के लिए Nayantara Sahgal को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था 1986 में। It depicts, ये वर्णन करता है the chaos, chaos मतलब जो एकदम से उथल पुथल मच जाती है उसको केओस बोलते हैं, बिटवीन 1932 एंड 1965। तो 1932 से लेकर 1965 तक जो देश में उथल पुथल हुई उसका वर्णन करता है। एट न्यू दिल्ली, दिल्ली में, ऑन 6 अक्टूबर 2015, 6 अक्टूबर 2015 को she returned, उन्होंने वापस कर दिया साहित्य अकेडमी अवार्ड। जो उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था 1986 में, वो उन्होंने 2015 में वापस कर दिया। Following the murder of Govind Pansare, यानी जो हत्या हुई थी गोविंद पंसारे की, नरेंद्र दाभोलकर इनकी भी हत्या हुई थी, एंड कलबुर्गी, और कलबुर्गी की हत्या हुई थी। तो इन मर्डर्स के विरोध में उन्होंने अपना साहित्य अकेडमी अवार्ड लौटा दिया था। बहुत सारे लेखकों ने, बहुत सारे लोगों ने अपने अवार्ड वापस किए थे। In 2018 she was elected, 2018 में उनको चुना गया एज द वाइस प्रेसिडेंट, उपाध्यक्ष ऑफ पेन इंटरनेशनल। ये एक संस्था है, तो उसका उपाध्यक्ष इनको चुना गया 2018 में, और ये अभी जीवित हैं। तो जितने भी ऑथर्स आपके फर्स्ट यूनिट में थे, नाइन ऑथर्स टोटल थे, तो उनमें से एट ऑथर्स वो इस दुनिया से सभी जा चुके हैं। तो केवल यही एक ऑथर हैं आपके सिलेबस में, आपके फर्स्ट यूनिट में, जो कि जीवित हैं। उनके वर्क्स देखते हैं। पहला है प्रिजन एंड चॉकलेट केक, उन्नीस सौ चौवन में पब्लिश हुआ। फ्रॉम फियर सेट फ्री उन्नीस सौ तिरसठ में, a time to be happy 1958 में, this time of morning 1965 में, स्टॉर्म इन चंडीगढ़ 1969 में, the freedom movement in India 1970 में, सनलाइट सराउंड्स you 1970 में, द डे इन शेडो 1971 में, अ वॉइस फॉर फ्रीडम 1977 में, प्लान्स फॉर डिपार्चर 1985 में, rich like us 1985, mistaken city 1988, a situation in New Delhi ये है 1989, Lesser Breeds 2003, The Fate of Butterflies novella है, ये नॉवेल से थोड़ा छोटा होता है, ये 2019 में, Indira Gandhi's Emergence and Style ये 1978 में, Indira Gandhi Her Road to Power ये 1982 में। पहला novel A Time to Be Happy, the novel was published in 1958, ये उपन्यास प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ अट्ठावन में। It depicts, ये वर्णन करता है, the story of Sannad, Sannad की स्टोरी, कहानी का, who wants, जो चाहता है, टू रिजाइन, त्यागपत्र देना, फ्रॉम the British company, अंग्रेज कंपनी है सेलकर्क एंड लो, ये कंपनी का नाम है, एट सहारनपुर, सहारनपुर में, एंड और ends by forging his links, और अंत में होता यह है कि उसकी जो लिंक्स हैं, उसके जो संबंध हैं वो हो जाते हैं, अ, स्ट्रॉन्गर और ज़्यादा मजबूत विद the company, इस कंपनी के साथ। यानी वो त्यागपत्र देना चाहता है लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी हो जाती हैं कि उसके संबंध इस कंपनी से और मजबूत हो जाते हैं। Sannad is the son of a landlord, Sannad एक, अ, जमींदार का बेटा है। ही जॉइंस the company, वो इस कंपनी को ज्वाइन करता है। अ, सेलकर्क एंड लो ये कंपनी का नाम है, इसको ज्वाइन करता है। लर्न्स, सीख जाता है, ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, खाना और पीना, मतलब कि, अ, मीट खाना और शराब पीना, एंड गेट्स मैरिड, और उसकी शादी हो जाती है विद कुसुम, कुसुम से, who is very sensible, जो कि बहुत समझदार है, एंड पैट्रियोटिक लेडी, और देशभक्त महिला है। And when freedom comes at last, और जब अंत में आज़ादी मिल जाती है, he makes profit from the company, तो वो कंपनी से लाभ कमाता है। Thus he has the talent, इस प्रकार उसके अंदर टैलेंट है, प्रतिभा है, टू बी हैप्पी, खुश होने की, and none can stop him, और उसको कोई नहीं रोक सकता, फ्रॉम गेटिंग ऑन, आगे बढ़ने से। उसके बाद नेक्स्ट है दिस टाइम ऑफ मॉर्निंग, ये अगला उपन्यास है। It is a political novel, ये एक राजनीतिक उपन्यास है, पब्लिश्ड इन 1965, जो 1965 में प्रकाशित हुआ। It tells, ये बताता है, what happens, कि क्या होता है, इन the corridors और पावर, कॉरिडोर्स मीन्स गलियारों में, ऑफ पावर सत्ता के, सत्ता के गलियारों में क्या होता है, इन द ड्राइंग रूम्स और बैठकों में, ऑफ पॉलिटिकल पीपल, राजनीतिक लोगों की, राजनीतिक लोगों के जो ड्राइंग रूम होते हैं उनमें क्या होता है, और in the lobbies of parliament, या फिर जो हमारी संसद है उसकी लॉबी में क्या होता है।
The action takes place in Delhi. इसका जो पूरा एक्शन है, इस नॉवल की जो कहानी है, वो पूरी कहानी दिल्ली में है। It depicts, ये वर्णन करता है the fall of Kalyan Sinha, Kalyan Sinha के पतन का। अ स्ट्रॉन्ग पिलर, जो कि एक मजबूत खंभा थे ऑफ the government, सरकार के। Rakesh a junior official, Rakesh जो कि एक जूनियर अफसर हैं in the external affairs ministry, external affairs मंत्रालय में। रिटर्न्स फ्रॉम एब्रॉड, वो विदेश से वापस आते हैं टू दिल्ली, दिल्ली में। एंड इवन एट पालम, और पालम जो हवाई अड्डा है वहाँ पर ही he smells the pace of change, वो सूंघ लेते हैं परिवर्तन की गति इन the country, देश में। He is soon caught up, उनको जल्दी ही जकड़ लिया जाता है इन the whirl, यानी भंवर में। व्हर्ल होता है, भंवर पड़ जाता है ना नदियों में, पानी में, और वो उस भंवर में जो फंसता है वो फिर डूब जाता है, तो वो भी जकड़ लिया जाता है इनको, यानी भंवर में ऑफ पॉलिटिक्स, राजनीति के, सोशल लाइफ, सामाजिक जीवन के, एंड इंट्रीग्स, इंट्रीग्स क्या होता है, षड्यंत्रों में। Nita is an idealistic lady, Nita एक आदर्शवादी महिला है। She is convinced, वो विश्वस्त हो जाती है, आश्वस्त हो जाती है by the ideas of Kalyan Sinha, Kalyan Sinha के विचारों से, because क्योंकि she wants, वो चाहती है सेफ्टी, सुरक्षा एंड कन्फर्मिटी और विश्वास, सुरक्षा और विश्वास वो चाहती है। Thus this time of mourning, इस प्रकार ये, ये जो उपन्यास का टाइटल है is one of the best political novels, ये एक सबसे अच्छे राजनीतिक उपन्यासों में से है। Written by an Indian in English, जो कि एक भारतीय के द्वारा इंग्लिश में लिखा गया है। नेक्स्ट है स्टॉर्म इन चंडीगढ़, चंडीगढ़ का तूफान। Storm in Chandigarh was published in 1969, तो ये जो उपन्यास है उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रकाशित हुआ। प्रेजेंट्स द पॉलिटिकल बैकग्राउंड, ये प्रस्तुत करता है राजनीतिक पृष्ठभूमि एंड ह्यूमन रिलेशंस और मानव संबंध। After the partition of Punjab, Punjab के विभाजन के बाद at the time of independence, आज़ादी के समय। तो आज़ादी के समय पंजाब का विभाजन हुआ था, आधा पाकिस्तान में चला गया, आधा भारत के पास रह गया।
The state was once again divided ये जो राज्य है फिर से बांट दिया गया इन टू दो भागों में, Punjab the Sikh dominion and Haryana the Hindu dominion. तो पंजाब जिसमें कि सिख लोगों का वर्चस्व है और हरियाणा जिसमें कि हिंदुओं का वर्चस्व है। But Chandigarh became the common capital लेकिन जो चंडीगढ़ शहर है वो दोनों की समान राजधानी हो गई, कॉमन कैपिटल हो गई दोनों की। पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है, हरियाणा की भी राजधानी चंडीगढ़ है। ऑफ़ बोथ स्टेट्स, दोनों राज्यों की। Harpal Singh is the chief minister of Haryana. Harpal Singh Haryana के मुख्यमंत्री हैं and Gyan Singh is the chief minister of Punjab और ज्ञान सिंह पंजाब के मुख्यमंत्री हैं। They are friends, वो मित्र हैं एंड कलीग्स और सहकर्मी हैं। बट now, लेकिन अब they draw swords to each other, वो एक दूसरे के लिए तलवारें खींच लेते हैं। एज the tension mounts, जैसे जैसे संघर्ष बढ़ता है, Vishal Dubey is deputed from Delhi, तो विशाल दुबे को दिल्ली से भेजा जाता है टू सॉल्व the problem, इस समस्या को हल करने के लिए। विशाल बैक्स हरपाल, तो विशाल हरपाल को सपोर्ट करता है and persuades him to accept, और उसको तैयार करता है उसकी आ, स्वीकार करने के लिए ज्ञान चैलेंज, ज्ञान की चेतावनी ऑफ अ जनरल स्ट्राइक, एक सामान्य हड़ताल की। वॉयलेंस अकर्स, हिंसा होती है एंड हरपाल is wounded, और हरपाल घायल हो जाता है एंड हॉस्पिटलाइज्ड, और वो अस्पताल में भर्ती हो जाता है। इन the last, अंत में द कॉन्फ्लिक्ट वॉज सॉल्व्ड, झगड़ा सुलझता है बाय the talks only, केवल बातों से ही। बिसाइड्स दिस पॉलिटिकल बैकग्राउंड, इस राजनीतिक पृष्ठभूमि के अलावा the novel projects, ये जो नॉवल है, ये जो उपन्यास है, वो दिखाता है विशाल दुबेज पर्सनल लाइफ, विशाल दुबे की व्यक्तिगत ज़िंदगी। He is a widower, वो एक विधुर है, यानी कि उसकी पत्नी मर चुकी है। फर्स्ट ही फील्स, पहले वो अनुभव करता है अट्रैक्टेड, यानी कि आकर्षण टुवर्ड्स किस प्रति, गौरी, गौरी के प्रति। अ बंगाली बिजनेसमैन्स वाइफ, जो कि एक बंगाली व्यवसायी की पत्नी है। एट चंडीगढ़, चंडीगढ़ में ही डेवलप्स, वो विकसित करता है डीप अटैचमेंट, गहरा संबंध टू सरोज, सरोज से वाइफ ऑफ इंदर, जो कि इंदर की पत्नी है। Inder is attracted towards Mara, और इंदर मारा के प्रति आकर्षित है। Who is wife of जो कि जित की पत्नी हैं। Inder and Jit are businessman Inder और जित व्यवसायी हैं। इन the end अंत में Jit and Mir, Mara are united Jit और मारा एक हो जाते हैं। Saroj comes to Delhi Saroj Delhi आ जाती है टू मीट विशाल विशाल से मिलने and Inder is left alone और इंदर अकेला रह जाता है। भैया बड़ी जटिल कहानी है। नेक्स्ट है the story of India's freedom movement तो भारत के स्वतंत्रता संग्राम की कहानी। The story of India's freedom published in 1970 तो ये जो पुस्तक है 1970 में प्रकाशित हुई। Is a unique tell ये एक अद्वितीय कहानी है of how the ordinary people कि किस तरीके से जो सामान्य लोग हैं पार्टिसिपेटेड उन्होंने भाग लिया इन नेशनल स्ट्रगल राष्ट्रीय संघर्ष में एंड डिफीटेड और हरा दिया द ब्रिटिशर्स अंग्रेज़ों को। It describes ये वर्णन करती है the twists and whirls जो ट्विस्ट मीन्स मोड़ होते हैं वर्ल्स भंवर होते हैं तो जो मोड़ आए, जो भंवर आए came in the life of leaders नेताओं के जीवन में। It is an historical ये एक ऐतिहासिक तो कभी कभी हिस्टोरिकल से पहले एन लगता है, आपको लग रहा होगा गलत है। तो कुछ ग्रामेरियंस इसको हिस्टोरिकल प्रोनाउंस करते हैं और एन लगाते हैं, कुछ इसको हिस्टोरिकल प्रोनाउंस करते हैं और ए लगाते हैं तो दोनों ही सही हैं। It is an historical but more political novel तो ये एक ऐतिहासिक और उससे भी ज़्यादा एक राजनीतिक उपन्यास है। The day in shadow तो अगला वर्क है the day in shadow published in 1971 ये 1971 में प्रकाशित हुआ। Is a story of Smriti ये स्मृति की कहानी है who searches जो तलाश करती है हर हैप्पीनेस अपनी खुशी इन राज राज में। He is a Christian वो एक ईसाई है, यानी कि जो राज है वो ईसाई है। एंड पैशनेटली बिलीव्स और वो पैशनेटली मतलब बहुत ज़्यादा विश्वास करता है इन फ्रीडम आज़ादी में। It is a thought provoking and emotional novel ये एक थॉट प्रोवोकिंग यानी विचारों को जागृत करने वाला एंड इमोशनल और एक भावनात्मक उपन्यास है। The story sets in Delhi तो जो कहानी है वो दिल्ली में शुरू होती है एंड प्रेजेंट्स और प्रस्तुत करती है द मॉडर्न इंडिया आधुनिक भारत को।
एंड इंडियन पॉलिटिशियंस और भारतीय राजनीतिज्ञों को अवे फ्रॉम गांधीज आइडियल्स जो कि गांधी के आदर्शों से दूर हैं। नेक्स्ट है रिच लाइक अस। तो इसी के लिए उन्होंने उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था Nayantara Sahgal को, रिच लाइक अस। तो ये जो टाइटल है, ये इसी नॉवल में एक इंसिडेंट है कि एक मीटिंग होती है बिजनेसमैन यानी कि जो व्यवसायी लोग हैं, उद्योगी, उद्योग धंधों वाले लोग हैं, उनकी एक बैठक होती है। तो उसमें एक मिस्टर न्यूमैन हैं, वो कहते हैं कि अगर जो इंडिया के गरीब लोग हैं वो हमारी तरह काम करें तो they would be rich like us, यानी कि गरीब है जो भारत देश है, गरीब है, वो इसलिए गरीब है कि हमारी तरह काम नहीं करते हैं, लेकिन अगर वो हमारी तरह काम करें तो they would be rich like us. तो ये इसका टाइटल है। It is the story of two women protagonist. ये मुख्यतः ये जो कहानी है, दो महिलाएँ हैं जो कि इसकी प्रोटैगोनिस्ट हैं, मुख्य पात्र हैं, Rose and Sonali. Rose is a British immigrant. Rose जो है वो ब्रिटिश इमिग्रेंट यानी कि एक प्रवासी है, अंग्रेज़ प्रवासी है, अंग्रेज़ महिला है जो कि भारत आई हुई है प्रवास, यानी कि उसने जो शादी की है, and wife of a powerful businessman, एक अच्छे शक्तिशाली व्यवसायी की पत्नी है। वाइल जबकि Sonali is a young educated civil servant, जो सोनाली है वो एक युवा शिक्षित सिविल सर्वेंट है, यानी कि नौकर पेशा है, <clears throat> अफसर है। Rose's mind possesses ancient customs, तो जो रोज़ है क्योंकि अंग्रेज़ महिला है और भारत में रह रही है, तो उसके दिमाग में जो भारत की प्राचीन परंपराएँ हैं वो इस पजेस किए रहते हैं, उसके दिमाग को जकड़े रहती हैं। दो यद्यपि she wants, वो चाहती है टू एडजस्ट, एडजस्ट करना इन फॉरेन सोसाइटी, विदेशी समाज में, यानी जो भारत का समाज है उसके लिए विदेशी समाज है, तो इस समाज में वो एडजस्ट करने की कोशिश करती है, अपने आप को ढालने की कोशिश करती है। Rose is the second wife of Ram, तो रोज़ जो है वो राम की दूसरी पत्नी है। तो राम वही पावरफुल बिजनेसमैन है जिनके बारे में बात हुई, तो उनकी पहली पत्नी की मृत्यु हो चुकी है और उनका बेटा भी है।
राम का पहली पत्नी से। She appreciates Indian culture वो अप्रिशिएट करती है, यानी तारीफ़ करती है, चाहती है, प्यार करती है भारतीय संस्कृति से। When Ram falls sick जब राम बीमार पड़ता है she realises वो महसूस करती है हर ड्यूटीज़ अपने कर्तव्यों को एज अ वाइफ एक पत्नी के रूप में, यानी उनकी सेवा करती है बीमारी में। देव राम सन, देव जो कि राम का बेटा है from his first wife Mona उनकी पहली पत्नी मोना से कॉन्स्पायर्स वो षड्यंत्र रचता है टू टेक लेने के लिए ऑल his assets assets यानी संपत्ति, सारी संपत्ति, यानी अपने पिता की सारी संपत्ति हड़पने की कोशिश करता है राम का बेटा देव, जो कि उसकी पहली पत्नी का बच्चा है, और रोज़ को वो किनारे लगाना चाहता है। इन फियर डर की वजह से she turns towards Sonali वो सोनाली की तरफ़ चली जाती है। Sonali lives in Delhi Sonali Delhi में रहती है। ड्यूरिंग द पॉलिटिकल डिस्टर्बेंसेस राजनीतिक उथल पुथल के दौरान at the time of emergency emergency के समय। ऑन वन हैंड एक और she has her ideals उसके अपने आदर्श हैं एंड is very progressive और वो बहुत प्रगतिवादी है इन हर थॉट्स अपने विचारों में। एंड ऑन द अदर और दूसरी ओर she has conservative ideas उसके रूढ़िवादी विचार हैं। एट एट ऑक्सफोर्ड ऑक्सफोर्ड में she is United वो मिलती है विद रवि कचरू रवि कचरू से अ चाइल्डहुड फ्रेंड जो उसके बचपन का दोस्त है। He is a communist वो एक साम्यवादी है। सोनाली सेज सोनाली कहती है I did admire मैं पसंद करती थी एंड एनवी his commitment और एनवी का मतलब ईर्ष्या करना होता है, लेकिन ये जेलसी से अलग है। एनवी जब आप किसी से करते हैं, देखिए जेलसी रखते हैं तो आप उसका बुरा चाहते हैं और आप जलते हैं लेकिन जब आप एनवी रखते हैं किसी से तो आप कंपटीशन की भावना रखते हैं, यानी कि आप भी उसके जैसे होना चाहते हैं। तो मैं प्रशंसा करती थी और एनवी करती थी, यानी प्रतिस्पर्धा रखती थी his commitment. Commitment क्या होता है जब आप किसी चीज़ से बंध जाते हैं, यानी आप अपना भरोसा दे देते हैं कि ये काम हम करेंगे, विश्वास, वादा पक्का जब आप कर लेते हैं तो वो कमिटमेंट होता है। तो मैं उसके कमिटमेंट से प्रतिस्पर्धा रखती थी। इट वॉज़ सो क्लाउडलेस, ये इतना क्लाउडलेस, देखिए क्लाउडी जब होता है कोई चीज़ तो क्लियर नहीं होती, अस्पष्ट होती है, और जब क्लाउडलेस होता है तो स्पष्ट होती है चीज़ें। इट वॉज सो क्लाउडलेस मतलब कि ये इतना स्पष्ट था। बट आई कुडंट अंडरस्टैंड, लेकिन मैं नहीं समझ पाई, why we had to keep, कि हमको क्यों रखना पड़ता था, cutting and passing western concepts together. Cutting and passing मतलब कि बच बच कर चलना, संभल कर रहना, वेस्टर्न कंसेप्ट्स जो पाश्चात्य विचार हैं उनके साथ, टुगेदर साथ, एंड टाइंग आरसेल्व्स, टाई मतलब बांधना, और हमें अपने आप को बांधे रहना पड़ता था, टू देम उनसे, यानी वेस्टर्न कंसेप्ट से, फॉर एवर हमेशा के लिए, एज इफ जैसे कि यूरोप वर, यूरोप हो, द सेंटर यानी कि केंद्र बिंदु, ऑफ द यूनिवर्स इस ब्रह्मांड का, and the Bible and the Mary, और बाइबल और Mary were the last words अंतिम शब्द हों, ऑफ मैनकाइंड इंसानियत के। दस इस प्रकार शी गोज अवे वो दूर हो जाती है, ये दिस नहीं दस हुआ, T H U S, from him उससे, व्हेन जब, they come back to India वो भारत वापस आते हैं। तो ये आपकी फर्स्ट यूनिट यहाँ ख़त्म होती है। तो अब देखिए आपकी first unit complete, third unit complete हो गई है, फोर्थ यूनिट कंप्लीट है, फिफ्थ कंप्लीट है, सिक्स्थ कंप्लीट है, सेवेंथ यूनिट में वर्जीनिया वुल्फ का प्रोफेशंस फॉर वुमेन हो चुका है, उसमें तीन चैप्टर्स रह गए हैं। तो आपका काफ़ी सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। एट्थ यूनिट अभी मैंने टच नहीं की है, बाकी सारी यूनिट्स में से मैक्सिमम काम आपका हो चुका है। ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूँगी अब आपकी सेकंड यूनिट को ख़त्म करवा दें, तो उसके साथ ही आपकी छः यूनिट कंप्लीट हो जाएंगी। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।